जब मिट्टी की टेस्टिंग होती है प्रयोगशालाओं में तो क्या उसमें भी ये मालूम चलता है कि ये काले ऊसर वाली मिट्टी है या ये सफ़ेद ऊसर वाली मिट्टी है? और जब वहाँ जांचें होती हैं तो उन जांचों से पोषक तत्वों के बारे में जिस तरीके से पता लगता है तो क्या ये भी बताया जाता है कि क्या इस तरीके से इस मिट्टी का इलाज भी संभव है? क्योंकि सॉल्यूशन बताया जाना, इलाज बताया जाना, ये बहुत ज़रूरी है।
यदि मिट्टी मिट्टी में काले ऊसर की समस्या है तो किसान भाइयों को मिट्टी की जांच भूमि सुधार के लिए करवानी चाहिए और अगर आठ पॉइंट पाँच से अधिक है पीएच तो उनको सलाह दी जाती, उनको जिप्सम की आवश्यकता बताई जाती है कि प्रति हेक्टेयर आप इतना जिप्सम डालें और जिप्सम डालने से उस मिट्टी में काफ़ी सुधार हो जाता है।
जी। जी।
अब इस जिप्सम कैसे डालें किसान, तो ये मैं आपको थोड़ा सा इसका बताना चाहता हूँ।
जी बताएं प्लीज़।
जिप्सम डालने के लिए पहले गर्मी के दिनों में खेतों की जुताई कर लें और आपकी मिट्टी परीक्षण रिपोर्ट में जितनी मात्रा दी हुई है उतनी मात्रा उसको खेत में भुरक दें, छिड़क दें। उसके बाद उसको खेत में अच्छी तरह मिला दें।
जी।
उसके बाद जब मिला दी जाती है उसके बाद खेत को छोटे हिस्सों में डिवाइड कर दें, बांट दें, छोटे छोटे हिस्सों में बांट दें। अगर कोई बड़ा खेत है या कोई ढालू खेत है तो ऐसा नहीं हो कि पानी एक तरफ आके भर जाए बारिश का, उसको इस तरह से बीच में उसमें डोलियाँ मेड़ बना देनी चाहिए जिससे खेत कई खंडों में विभाजित हो जाए, जिससे उसमें बारिश का पानी भरा रहे।
अच्छा।
दस पंद्रह दिन बारिश का पानी उसमें भरना चाहिए जिस खेत में मिट्टी जिप्सम डाला है पहले।
अच्छा।
बारिश का पानी भर जाए, उसके बाद दस पंद्रह दिन तक उसको भरा रहने दें।
जी।
फिर या तो पानी उसमें अंदर सोख लेती है मिट्टी, और अगर पानी नहीं सोख पाती है तो उसको कहीं ऐसी जगह बाहर निकाल दें जहां वो कोई नुकसान नहीं करे दूसरे खेत को।
ठीक है।
सामान्य दस पंद्रह दिन में जिप्सम डालने के बाद पानी मिट्टी सोख लेती है। उसके बाद जब खेत में बाढ़ आ जाती है तो उसमें ढेंचे की बुआई की जाती है।
अच्छा।
ये ढेंचा एक हरी खाद के लिए जो फस, फसल होती है, ढेंचे की बुआई की जाती है।
जी।
ढेंचा बोने के बाद जब 40-45 दिन की ढेंचे की फसल हो जाए तो उसमें मिट्टी में ही उस फसल को पलट देना चाहिए।
अच्छा, मिट्टी में ही फसल को पलट भी देना चाहिए।
मिट्टी को, हाँ, ढेंचे की फसल को पलट देना चाहिए क्योंकि और कोई उपयोग नहीं है इसका, ये हरी खाद के रूप में ही काम आती है।
ठीक। ठीक।
तो एक तो उसमें जिप्सम का, जिप्सम से क्रिया होती है मिट्टी की, उससे पीएच कम होती है।
बिल्कुल।
दूसरा, ढेंचे की हरी खाद मिलती है, जब मिट्टी में गीली, जब मिट्टी में नमी होती है उस समय उसको पलट देना चाहिए।
हम्म। जी।
जब उसको पलट दिया आपने मिट्टी में तो वो क्या है, सड़गल जाता है अच्छी तरह, और सड़ने के बाद उसमें उसके जो पोषक तत्व हैं फसल के, हरी खाद के, वो भी मिट्टी में मिल जाते हैं और ढेंचे के कारण भी मिट्टी की पीएच कम होती है।
जी।